अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज का हमारा तीसरा ग्राफ है Component Bar Diagram। हमें एक क्वेश्चन दिया होगा, attribute A B C and D, साथ में एजेस दी होंगी मेल एंड फीमेल की। मेल है ए के टेन, फीमेल है ट्वेंटी फाइव, मेल है बी के सेवन और फीमेल बी सेवन, सी के टेन एंड ट्वेंटी और डी के ट्वेंटी एंड ट्वेंटी, और इनको टोटल किया जाएगा। ए का है थर्टी फाइव, बी का फोर्टीन, सी का थर्टीन एंड डी का फोर्टीन। अगर ये क्वेश्चन में टोटल बना के ना दिया गया हो तो इस क्वेश्चन को हमने आंसर शीट पे उतारना है और ख़ुद सोल्व करना है और टोटल हमने खुद लगाना है, क्योंकि जो हमारा ग्राफ है वो टोटल से जाहिर होगा। अब नेक्स्ट इंडिपेंडेंट वैल्यू जो कि ए बी सी डी की शक्ल में थी उसको हमने यहाँ पे लिख लिया, और सबसे बड़ी वैल्यू टोटल की बड़ी वैल्यू थी फोर्टी, तो हमने इन दर्जात को फोर्टी तक पॉइंट आउट कर लिया। मैंने आपसे वही कहा था कि जितनी बड़ी ये वैल्यू होगी उतना बड़ा ये स्केल होगा, और इनका इंटरवल भी अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। अगर मैंने पाँच पाँच का इंटरवल लिया है, आप चाहें तो दस दस का भी इंटरवल लेके फोर्टी चार वैल्यूज़ चार लाइंस में इसको ख़त्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक डी वैल्यू है जिसका टोटल है फोर्टी, जिसका टोटल है फोर्टी। तो आपने डी वैल्यू मैं पहले बनाने लगा हूँ, डी की वैल्यू को पॉइंट आउट कर देना है फोर्टी तक। याद रखिएगा टोटल को आपने निशान लगाना है, टोटल को, टोटल को निशान लगाना है जी, टोटल को निशान लगा लिया। उसके बाद आपने देखा कि मेल डी में कितने हैं, ट्वेंटी, तो आपने इस ग्राफ को ट्वेंटी से सेग्रीगेशन कर दिया। नेक्स्ट सी का टोटल है थर्टी, आपने सी के टोटल को थर्टी तक पॉइंट आउट करने के बाद इसके मेल कितने हैं टेन, तो आपने टेन से इसको सेग्रीगेशन कर दिया। फिर इसी तरह सो ऑन बी का भी और ए का भी बनेगा। मेल और फीमेल दो आपने बॉक्स बनाने हैं। मेल और फीमेल दो बॉक्स बनाने के बाद मेल को आपने कलर कर लेना है, जिस तरह मैंने नीचे मेल को कलर किया है और फीमेल को खाली छोड़ दें। ये आप अपनी मर्ज़ी से भी डॉट लगा लें, लाइंस लगा लें, किसी भी तरह की आप शक्ल बना सकते हैं।